नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। हम बात कर रहे हैं, आज बात करेंगे इग्नू का सर्टिफिकेट प्रोग्राम है, जिसका नाम है सर्टिफिकेट इन गाइडेंस और course code आपका है एन ई एस एक सौ दो unit सेवन है। यूनिट सेवन की चर्चा करेंगे, जिसमें जो मंद बुद्धि वाले बच्चे हैं उनको कैसे समझा जाए। यह इसका हेडलाइंस है। इसका पहला पार्ट हम बता चुके हैं। तब भी यदि आप पहला पार्ट नहीं देखे हैं तब भी आपको यहाँ से ज़्यादा फ़ायदा मिलने वाला है, क्योंकि उसमें केवल इंट्रो टाइप का था। तो आइए शुरू करते हैं कहानी को और समझने का प्रयास करते हैं। प्रस्तावना में हमने 50 बच्चों की कक्षा के संबंध में बातचीत की। इन 50 बच्चों को हमने तीन प्रकार के बच्चों में पहचाना। ऐसा हम उनकी बौद्धिक विशेषताएं, अधिगम की योग्यताओं अधिगम की योग्यताओं के निरंतर निरीक्षण द्वारा कर पाए। हमने यह निष्कर्ष निकाला कि रमन की बौद्धिक विशेषताएँ और अभिरुचि सामान्यतः उच्च मानसिक स्तर वाले बच्चों में देखी जा सकती है। अतः हमने यह सोचा कि रमन एक उच्च मानसिक स्तर का बच्चा है। कक्षा में एक या दो अन्य बच्चों ने भी उच्च मानसिक बुद्धि वाले होने के लक्षण दिखलाए हैं। थोड़ा सा जो स्टडी मटेरियल जो ये है, जो हम आपको बता रहे हैं, यह इग्नू का एग्जैक्ट स्टडी मटेरियल है, उसी को हम आपके सामने लाए हैं। हम यहाँ पे थोड़ा सा तेज करने का प्रयास करेंगे ताकि कि आप कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें देख पाएँ। यदि आपको तकलीफ़ होती है तो आप इसकी स्पीड को कम करके भी देख सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। यद्यपि कक्षा में अधिकांश बच्चे कम, औसत, अच्छे या बहुत अच्छे अंक लाएँ, इन बच्चों में भी पर्याप्त विभिन्नताएँ थी, परंतु वे एकदम चरम प्रगति की न थी। वे विभिन्नताएँ सामान्य श्रेणी की समझी जाती हैं। दूसरी ओर सावित्री और कुछ अन्य बच्चे जो अधिक प्रयासों के बावजूद कक्षा कार्य को संपन्न करने में परेशानी महसूस कर रहे थे, वास्तव में कक्षा पहली में वे कई विषयों में असफल थे। परंतु विद्यालय के नियमों के अनुसार प्रत्येक बच्चे को अगली कक्षा में प्रोन्नत किया जाना चाहिए, अतः उन्हें भी कक्षा दूसरी में भेज दिया गया। कक्षा में पढ़ाई जाने वाली सामग्री पर उनकी प्रतिक्रिया, उनके कक्षा कार्य तथा शिक्षिका को उनके द्वारा दिए गए उत्तरों तथा आपके द्वारा किए गए निरीक्षण के आधार पर उन्हें मंद बुद्धि बच्चा कहा जा सकता है। इस बात की सत्यता को जानने के लिए तथा इसे पहचान करने के लिए हमने एक मनोवैज्ञानिक से बुद्धि परीक्षण परीक्षा द्वारा यह पता लगाने का अनुरोध किया कि उनके अनुसार बच्चों की वह योग्यता सही थी अथवा नहीं। जैसा कि आप जानते हैं, बुद्धि परीक्षाएँ मनोवैज्ञानिक द्वारा तैयार किए गए ऐसे माप है जो कक्षा में बच्चों की बौद्धिक योग्यता की जांच वस्तुपरक एवं मनोवैज्ञानिक विधि से करते हैं। आंतरिक योग्यताओं का माप संभव नहीं, इसलिए यह परीक्षाएँ मनुष्य के विभिन्न बौद्धिक व्यवहारों और चिंतन प्रक्रिया तक पहुंचकर उनकी बौद्धिक क्षमता को आंकती है। किसी परीक्षा को कितनी अच्छी तरह से मानकीकृत किया गया है मानकीकृत किया हुआ है, परिणाम का उचित मूल्यांकन इस तथ्य पर निर्भर करता है। बच्चों के शैक्षिक कार्यक्रमों के आयोजन पर भी निर्भर करता है। यद्यपि ये एकदम सही मापन नहीं करते, सामान्यतः इन परीक्षाओं के परिणाम मानसिक आयु, बुद्धि लब्धि यानी कि इंटेलिजेंस कोशिएंट के द्वारा दर्ज किया जाता है। जैसा कि आपने संज्ञानात्मक विकास की इकाई में देखा, जैसा कि आपने संज्ञानात्मक विकास की इकाई में पहले ही पढ़ लिया है, यहाँ पे आपको सूत्र देखने को मिलेगा। मानसिक आयु वह आयु स्तर है जिसमें बच्चा बौद्धिक परीक्षा कर सकता है और वास्तविक आयु दर्शाता है। बुद्धि लब्धि को सामान्यतः हम आईक्यू कहते हैं और उसका माप इस प्रकार से निकालते हैं। आईक्यू का फार्मूला होता है आईक्यू इज इक्वल टू मानसिक आयु गुणे सौ बटे वास्तविक आयु। आईक्यू नीचे हमेशा वास्तविक आयु रहेगी। आईक्यू या बुद्धिलब्धि की संकल्पना के विरोध में बहुत आलोचनाओं के बावजूद इसके कई उपयोग हैं। यदि आपकी मानसिक आयु ज़्यादा है वास्तविक आयु की अपेक्षा तो आपकी आईक्यू ज़्यादा आएगी। यदि मानसिक आयु वास्तविक आयु से कम है तो आपकी आईक्यू कम आएगी, यह भी ध्यान रखिएगा। व्यक्ति की बुद्धि की परीक्षा द्वारा मापने का आईक्यू एक सरल उपाय है। इससे हम विभिन्न आयु वर्ग के बच्चों की बौद्धिक कार्य करने की क्षमता की तुलना कर सकते हैं। आईक्यू प्राप्तांक द्वारा हम एक बच्चे की विभिन्न आयु के कुशलता की तुलना कर सकते हैं। आईक्यू एक उपयोगी उद्देश्य यह है कि आईक्यू का उससे हम सामान्य बच्चों की जनसंख्या में बौद्धिकता का वितरण समझने में सहायता होती है, जैसा आपने इस पाठ्यक्रमों की परिचयात्मक इकाई में पढ़ा है। तो आगे देखते हैं क्या है। बंटन सामान्य बच्चों की जनसंख्या एवं वयस्कों में अनुसरण करता है। इसका तात्पर्य है कि हम एक हम एक सौ I Q अंक औसत अंक ले तो ज़्यादातर बच्चों का अड़सठ पॉइंट टू सिक्स परसेंट का I Q पचासी से नब्बे से एक सौ दस से पचासी या नब्बे से एक सौ दस या फिर एक सौ पंद्रह के बीच में होगा। ये औसत के आसपास होंगे। ये बच्चे औसत बुद्धि वाले बच्चे कहलाएँगे। ऊपर की ओर करीब चौदह परसेंट बच्चों का I Q एक सौ दस या एक सौ पंद्रह तक जाएगा, जबकि एक सौ दस से एक सौ पंद्रह से लेकर एक सौ पच्चीस से एक सौ तीस तक वाली श्रेणी में है। ये बच्चे उच्च बुद्धि वाले समझे जाएँगे। ये बहुत अल्प प्रतिशत यानी कि तीन परसेंट हैं। बच्चों का I Q एक सौ तीस से अधिक होगा। ये बच्चे प्रतिभाशाली, सृजनशील इत्यादि समझे जाएँगे। यहाँ पे आप चार्ट के माध्यम से देख सकते हैं। नीचे की तरफ चौदह परसेंट से कम जिनका आईक्यू श्रेणी सत्तर या पचहत्तर से पचासी नब्बे है, यह मंद गति से सीखने वाला वर्ग है। जनसंख्या का करीब दो दशमलव एक चार परसेंट I Q पचपन से साठ या फिर सत्तर पचहत्तर श्रेणी में आता है, जिन्हें अंशतः कम सामान्य या मंद अंशतः वर्ग समझा जाता है।
इसके नीचे के वर्ग में सामान्य से कुछ कम स्तर के मंदबुद्धि वाले बच्चे हैं जो आईक्यू की 40 या 45 से 55 या 60 वाली श्रेणी में हैं। इन बच्चों का प्रतिशत सामान्य बच्चों की जनसंख्या में बहुत कम, यानी करीब एक दशमलव तीन परसेंट है। गंभीर और अधिक मंद गति वाले बच्चे बुद्धि के माप पर नीचे आते हैं। ये बच्चे सामान्य बच्चों के विद्यालयों में नहीं होते, इसलिए इन पर चर्चा नहीं की गई है। तब मानसिक रूप से मंद कौन है? बुद्धि के सामान्य वितरण से हमने देखा कि बच्चे जिनकी बौद्धिक कार्य की क्षमता अपने आयु वर्ग के औसत से कम होती है, अर्थात पचासी परसेंट I Q से कम मंदबुद्धि मंदबुद्धि वाले कहलाते हैं। जैसा कि पहले चर्चा की गई थी कि मंदबुद्धि की मात्रा के अनुसार उन्हें विभिन्न उपसमूहों में वर्गीकृत किया गया है। इसके उन, इससे उनकी शिक्षा और देखभाल के लिए उचित व्यवस्था की जा सकती है। मंदबुद्धि बच्चों की आईक्यू सीमा 70 से 75, 70 या 75 से लेकर 85 या 90 तक होती है। ये बच्चे सामान्य बच्चों के विद्यालयों में अध्ययन कर सकते हैं। यदि इन्हें कुछ विशेष प्रयोजनों को उपलब्ध कराया जाए, वे साधारणतः सफलता पा सकते हैं। सच पूछिए तो ये बच्चे मानसिक रूप से मंद बच्चों की श्रेणी में नहीं आते, क्योंकि ये काफ़ी हद तक मूर्त स्तर तक सीख सकते हैं और कुछ अमूर्त स्तर से भी सीख सकते हैं। अंशतः मंदबुद्धि बच्चों को सामान्यतः कुछ कम या शिक्षा योग्य मंदबुद्धि भी कहा जाता है। ये आईक्यू पचपन से साठ से लेकर सत्तर या पचहत्तर तक सीमा के बीच आते हैं। इस वर्ग और ऊपर के दिए गए वर्ग के बच्चे मिलकर मंद गति से सीखने वाले के वर्ग बनाते हैं। इसको बाद में विस्तारपूर्वक समझाया गया है। साधारण रूप से मंद या अल्प सामान्य वर्ग के बच्चे आईक्यू की चालीस या पैंतालीस से लेकर पचपन या साठ तक की सीमा वाले बच्चे कुछ मूल कलाओं को तीव्र सीखते हैं। वे जीवन यापन लायक शब्दावली भी सीख सकते हैं, जिनकी मदद से अपनी व्यक्तिगत और सामाजिक आवश्यकताओं की कुछ सीमा तक देखभाल कर सकते हैं। इसका तात्पर्य है कि मार्गदर्शन और नियमित प्रशिक्षण से ये इस योग्य हो जाते हैं कि सड़क के नियम, स्टेशन, बस अड्डा, रेस्टोरेंट, शौचालय, पुरुष, स्त्री आदि की पहचान कर सकते हैं। उनकी अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति में इससे कुछ हद तक सहायता मिल सकती है। गंभीर मंदबुद्धि वर्ग का आईक्यू लेवल सीमा जो 25 या 30 से लेकर 40 या 45 तक है। ये बच्चे किसी प्रकार की औपचारिक शिक्षा प्राप्त करने योग्य नहीं होते, परंतु यह यदि निरंतर सहायता तथा अनवरत प्रोत्साहन या प्रशिक्षण दिया जाए तो यह कुछ हद तक संवेगात्मक यानी कि आपकी भावनाओं को समझ सकते हैं। इन बच्चों को अनवरत पर्यवेक्षण, ध्यान रखने और मार्गदर्शन की आवश्यकता पड़ती है। अति गंभीर मंदबुद्धि वाले बच्चे तो सबसे कम आईक्यू लेवल इनका 25 से 30 से 25 या 30 से भी कम होता है। गंभीर रूप से असामान्य और बहुत अधिक मंदबुद्धि के दोनों समूहों में अन्य गंभीर विकलांगता भी होती है। ये विकृतियाँ वाक दोष और संवेदी दोष, पेशीय समन्वय की दुर्बलता, शारीरिक विरूपता में देखी जा सकती है। इसलिए सामान्य बच्चों के स्कूलों में उनके होने की कोई संभावना नहीं होती। आपको यह भी स्मरण रखना चाहिए कि हमने मानसिक रूप से विकलांग बच्चों की विभिन्न श्रेणियों की चर्चा केवल उनके लिए उपयुक्त व्यवस्था करने के प्रयोजन से की है।
ठीक है, तो आगे देखते हैं कि क्या हो सकता है, क्या सुधार हो सकता है। मंद गति से सीखने वाले बच्चों की विशेषताएँ तथा उनके शैक्षिक प्रभाव क्या हो सकते हैं। जैसा कि हमने पहले पढ़ा, यद्यपि सामान्य बच्चों के प्राथमिक विद्यालयों में ऐसे बच्चे भी होते हैं जिन्हें विद्यालय कार्य करने में गंभीर समस्याओं का सामना करना पड़ता है। विद्यालय में असफलता का कारण कुछ प्रकरणों के मानसिक सीमाएँ न होकर अन्य कारक हो सकते हैं, परंतु अधिकांश प्रकरणों में बच्चों को परेशानी कम मानसिक कौशल के कारण होती है। विद्यालय कार्यक्रमों को औसत बच्चे की आवश्यकताओं को ध्यान रखकर बनाया जाता है, इसलिए यह स्वाभाविक ही है कि जो बच्चे मंद गति से सीखने वाले हैं उन्हें शैक्षिक कार्यों में दिक्कत आती है। यदि इन समस्याओं की पहचान न हो पाए और उन्हें आरंभिक अवस्था में ही दूर न किया गया तो ये बच्चे के व्यवहार एवं उसके विकास में प्रभाव डालती है। ऐसे बच्चे स्कूल छोड़ देते हैं और शैक्षिक कार्यों के प्रति घृणा उत्पन्न करते हैं। मंद गति से सीखने वाले कौन हैं? धीमी गति से सीखने वाले बच्चे वे हैं जो हमारे विद्यालय में अक्सर अपनी मंद बौद्धिक योग्यता के कारण असफल होते हैं। इस समूह की आईक्यू सीमा पचपन या साठ से लेकर पचासी या नब्बे तक होती है। इससे यह निष्कर्ष निकलता है कि पृष्ठभूमि के आधार पर इस वर्ग की योग्यताओं का विस्तृत परिसर है। चारित्रिक विशेषताओं की विस्तृत विविधताएँ हैं। उन बच्चों के लिए शिक्षा का प्रावधान करने के लिए इन तथ्यों को ध्यान में हमें रखना चाहिए। शारीरिक दृष्टि से मंद गति समूह के बच्चे तथा सामान्य से धीमी गति से सीखने वाले बच्चे ऊपरी समूह के बच्चे सामान्य बच्चों से अलग नहीं होते, इसलिए इन बच्चों को प्रायः हमारे प्राथमिक स्कूलों में दाखिला मिल जाता है। इन स्कूलों का पाठ्यक्रम औसत बच्चों की आवश्यकताओं के आधार पर बनाया जाता है, इसलिए ये बच्चे सामान्य विद्यालय में मिलने वाली शिक्षा को ग्रहण करने में असमर्थता अनुभव करते हैं। यदि इनको विद्यालय में विशेष प्रावधान न दिया जाए और पाठ्यक्रम को अधिक व्यवहारिकता और वास्तविकता जीवन की क्रियाओं से न जोड़ा जाए तो यह वर्ग सामान्य विद्यालयों में औसत सफलता का अनुभव कर सकता है। बेहतर होगा कि सात वर्ष की पूर्व आयु में संवेदनशील और समझदार शिक्षक ही ऐसे बच्चों को आरंभिक अवस्थाओं में ही पहचान ले, तब इन बच्चों को आवश्यकता अनुसार पाठ्यक्रम बदलने लायक योग्यता और स्वतंत्रता शिक्षक को देनी चाहिए, शिक्षक को होनी चाहिए। मंद गति से सीखने वालों की विशेषताएँ। यदि धीमी गति से सीखने की अनुमति हो और पाठ्यक्रम को उनकी कुशलता की सीमा के अनुसार बदला जाए तब मंद गति से सीखने वाले बच्चे सामान्य स्कूलों में शिक्षा ग्रहण कर सकते हैं और एक औसत सीमा तक सफलता भी प्राप्त कर सकते हैं। कक्षा के कार्यक्रमों, शिक्षण विधियों और सामग्रियों और पाठ्यक्रम में परिवर्तन करना चाहिए, क्योंकि उनका बौद्धिक विकास सिर्फ धीमी गति से ही नहीं होता परंतु कुछ स्तरों पर रुक भी जाता है। यह उनकी प्रारंभिक अवस्थाओं में सामान्य बच्चों के समान है। यह प्रतीत होता है कि यह मूल अवधारणाओं को जैसे अंक, शब्दावली, बड़ा छोटा, नीचा, गर्म ठंडा, समय स्थान इत्यादि जैसी अवधारणाओं जो हमारी विद्यालय शिक्षा का मूल है, अत्यधिक धीमी गति से सीख सकते हैं। ये विद्यालय शिक्षा की पूरी करने की आयु पंद्रह से सोलह वर्ष तक सिर्फ साधारण अप्रत्यक्ष तर्क के स्तर तक ही पहुँच सकते हैं। इसका मतलब यह है कि ये बच्चे औपचारिक शिक्षण में लिखने, पढ़ने और अंकों वाले कार्यों के लिए सामान्य या सामान्य से अच्छे स्तर के बच्चों के साथ एक ही आयु में तैयार नहीं हो सकेंगे।
वे उनकी पढ़ाई की गति का सामना नहीं कर पाएँगे और ये वे समस्त शैक्षिक उपलब्धियाँ नहीं कर पाएँगे जो सामान्य बच्चे विद्यालय शिक्षा प्राप्त करके विद्यालय छोड़ने के समय तक सीखते हैं। मंद बुद्धि बच्चे उचित मार्गदर्शन और शैक्षिक सुविधाएँ मिलने के बावजूद उच्च शिक्षा नहीं ग्रहण कर सकेंगे। इसके लिए उनको उपयोगी ज़िंदगी जीने की सामर्थ्य देने वाली शिक्षा की आवश्यकता है। सामाजिक सिद्धांतों की अपेक्षा इनके लिए क्रियाओं का एक केंद्रित कार्यक्रम बनाना चाहिए जो इन्हें सामाजिक रूप से सक्षम बना सके। ये बच्चे सामान्यतः प्रयोगात्मक कार्यों में बहुत चुस्त होते हैं तथा उन कार्यों में अत्यधिक रुचि लेते हैं जिनमें मूर्त वस्तुओं एवं स्थितियों में व्यवहार करना पड़ता है। रुचि केंद्रित प्रविधि प्राथमिक स्तर में बहुत उपयोगी पाई गई है, जैसे कि पोस्ट ऑफिस प्रोजेक्ट से इतिहास, भूगोल, भाषा, अंक एक दूसरे से संबंधित रूप में लाए जा सकते हैं, लेकिन ऐसी प्राविधियों को विकासशील कौशलों के एक केंद्रित कार्यक्रम द्वारा संपूरित किया जाना चाहिए। मंद गति से सीखने वालों के ध्यान की अवधि छोटी होती है, इसलिए वे एक विषय पर देर तक ध्यान नहीं दे सकते। इनकी अधिगम सामग्रियों को अच्छी तरह से क्रमानुसार बनाना चाहिए जिससे इनको सफलता प्राप्त हो सके। उदाहरण के लिए अंकगणित में जमा करने का हम एक अंक वाली संख्या से शुरू करके दो या दो से अधिक अंकों वाली संख्या ले सकते हैं। सामान्यतः इन बच्चों की स्मरण शक्ति दुर्बल होती है, इसलिए इनको तरह तरह से रुचिकर क्रियाओं द्वारा बहुत अधिक अभ्यास कराने की आवश्यकता होती है। मसलन खेल, संगीत, सृजनात्मक क्रियाएँ और सामाजिक दक्षता को संवर्धित करने के लिए अभिकल्पित क्रियाओं के इनके स्कूल कार्यक्रम में एक महत्वपूर्ण स्थान देना चाहिए। मंद गति से सीखने वाले की विशेष समस्याएँ और उनका सामना करने के तरीके। विकास की प्रक्रिया के दौरान सभी बच्चों के सामने कुछ कठिनाई आती है जिनका संबंध उनके विकास के विशिष्ट स्तर से होता है। इन सामान्य समस्याओं के अतिरिक्त मंदबुद्धि बच्चों को कम बौद्धिक क्षमता के कारण कुछ विशेष समस्याओं का भी सामना करना पड़ता है। बच्चे के निम्न बौद्धिक योग्यता के कारण होने वाले विपरीत प्रभाव पर कुछ कारकों का असर होता है, जैसे कि बच्चे की निम्न बौद्धिक क्षमता कितनी स्पष्ट है, उसके माता पिता तथा अन्य वयस्कों की उसके मंदबुद्धि होने की क्या प्रतिक्रिया है, बच्चे के समान आयु वर्ग के साथ ही उनके मंदबुद्धि और असामान्य होने पर किस तरह प्रतिक्रिया करते हैं, बच्चे की मानसिक क्षमता कहाँ तक उन कार्यों को करने में असमर्थ है जिन्हें उसके समवयस्क साथी कर पाते हैं, निम्न मानसिक क्षमता कहाँ तक मंदबुद्धि बच्चे के अंतर्बोध को प्रभावित करती है। यह सब देखने की बात होगी। मनोज सामान्य व स्वस्थ बच्चा दिखाई देता था। खड़ा होना सीखने, घुटनों के बल चलना सीखने, बोलना सीखने आदि में उसकी गति धीमी थी। वह धीमी गति बहुत अधिक नहीं थी, अतः माता पिता ने इस पर ध्यान नहीं दिया। उन्होंने इसको वैयक्तिक भिन्नता समझा। मनोज चार या पाँच वर्ष का होने पर बातें करने लगा, चलने सीखने और हंसने लगा। माता पिता में माता पिता बच्चे में कोई कमी नहीं देख पा रहे थे। उन्हें बच्चे को एक सामान्य बुद्धि वाला बच्चा समझा और छह वर्ष की आयु में प्राथमिक विद्यालय में ले आए। यह विद्यालय बच्चों को प्रथम कक्षा में प्रवेश देता और विद्यालय के प्रथम वर्ष से ही परंपरागत विधि से नियमानुसार औपचारिक शिक्षा शुरू कर देना था। मनोज के शिक्षक उससे यह अपेक्षा करते थे कि वह वह भी दूसरे बच्चों के ही स्तर पर सीखेगा। कुछ समय बाद यह पाया गया कि मनोज ने वे अक्षर याद नहीं किए जो उसने पढ़ाए हैं और न ही उसने अंकों की अवधारणा ग्रहण की।
शिक्षिका ने बच्चे को अंक सीखने के लिए लगभग एक सप्ताह की आधी छुट्टी में रोके रखा, फिर भी कोई विशेष स्पष्ट उन्नति नहीं दिखाई दी। जो वह एक दिन में सीखता था वह अगले दिन भूल जाता था। जब शिक्षिका उससे कुछ समझाने का प्रयत्न करती तो वह उसकी ओर भावशून्य दृष्टि से देखता। जब शिक्षिका ने यह पाया कि वह अपने मुँह में अंगूठा डाले शून्य में चेहरे पर खोए भाव लिए बैठा है, वह मनोज पर यह सोचकर चिल्लाती है कि वह ध्यान नहीं दे रहा और बहुत बार कक्षा का कार्य न करने पर थप्पड़ भी लगा देती। उसने उसके माता पिता को यह शिकायत भेजी कि वह शायद आलसी है और काम करना नहीं चाहता। माता पिता ने मनोज को डांटा। विद्यालय से लौटने पर प्रतिदिन जो मिठाई दी जाती थी वह भी बंद कर दी। मनोज बहुत घबराया हुआ और परेशान था। वह यह नहीं समझ पा रहा था कि सब उससे नाराज़ क्यों हो रहे हैं। उसने अधिक ध्यान देने की कोशिश की, फिर भी वह जो पढ़ाया जाता उसे वह नहीं समझ पाता। शिक्षिका ने उसे ताना देना और दंड देना शुरू कर दिया। यह सोचकर कि मनोज विद्यालय के कार्य में रुचि नहीं ले रहा। माता पिता ने भी शिक्षिका का ही साथ दिया। उसके सहपाठियों ने उसका मज़ाक उड़ाना शुरू किया। मनोज ने बहुत मनोज बहुत दुखी हुआ। उसने स्कूल जाने से मना किया। वह रोता और वह नाश्ता न करता और स्कूल बस में चढ़ने से इनकार करता। उसके माता पिता ने शुरू में ज़बरदस्ती की, बाद में बच्चे ने पेट दर्द की शिकायत की और विद्यालय जाने के समय पर उल्टी करना शुरू किया। एक डॉक्टर ने मनोज का परीक्षण कराया गया। चिकित्सक के अनुसार कोई कमी नहीं है। चिकित्सक ने अनुभव किया कि विद्यालय से संबंधित कोई बात समस्या बनी हुई है। मनोज को मनोवैज्ञानिक के पास भेजा गया। मनोवैज्ञानिक ने मनोज के बारे में उसके माता पिता से, उसके माता पिता के गर्भ के समय से लेकर अपने आसपास भेजे जाने तक मनोज की जितनी अधिक से अधिक जानकारी प्राप्त कर सकता था कि उसने शिक्षिका से भी उसके बारे में सूचना ली। मनोज के बारे में अलग अलग परिस्थितियों का निरीक्षण किया। इसके अतिरिक्त उसने बहुत से मौखिक, बौद्धिक और कार्य परीक्षाओं द्वारा सूचना एकत्र की। यह पता लगा कि बच्चे की सत्तर से पचहत्तर बुद्धि लब्धि थी। जैसा कि वह देखने में शारीरिक रूप से सामान्य था, इसलिए किसी को भी उसकी निम्न बौद्धिक क्षमता का संशय नहीं हुआ। अतएव माता पिता और शिक्षकों को मनोज ने उसकी क्षमता से अधिक उम्मीदें थी। मनोज जब विद्यालय में भर्ती हुआ तो नियमानुसार कार्य करने के लिए तैयार नहीं था। उसका भाषा उपयोग और शब्द ज्ञान दोनों सीमित थे और उसके वे विचार जो विद्यालय शिक्षा का आधार है भी नहीं थे। जैसा उसने नर्सरी विद्यालय में होता है वैसे समय और अवसर दोनों की आवश्यकता थी ताकि बिना दबाव अपने आप समय से सीखने में उसे एक क्रियाएँ सहायता करती तथा उसकी मूक अवधारणाओं को निर्मित करती। मनोज की परेशानियाँ इसलिए बढ़ी क्योंकि उसे सही समय से नहीं पहचाना जा सका और शैक्षिक कार्यक्रम को उसके निदाना निदानानुसार भी नहीं बनाया गया। बच्चे के प्रति उसके माता पिता और शिक्षक के कठोर व्यवहार और दबाव में दबाव जो उन्होंने उससे हासिल कराने के लिए डाला जिसके लिए वह सक्षम नहीं था, अतः मनोज में व्यवहारगत परेशानियाँ विकसित होने में भी वे उत्तरदायी हैं। बच्चे की स्वीकृति प्राप्त करने माता पिता, शिक्षक और साथियों द्वारा मान्यता प्राप्त करने की तथा स्नेह प्राप्त करने की बच्चे की मूल आवश्यकताओं की पूर्ति न हो सकी, इसलिए उसके मस्तिष्क में विद्यालय के प्रति भय विकसित हो गया।
निश्चित रूप से इस प्रकरण के अध्ययन से हमें बहुत सी बातें की जानकारी प्राप्त होती है। शारीरिक रूप से मनोज बिल्कुल सामान्य बच्चों की तरह था, अतः माता पिता और शिक्षकों ने यह उम्मीद नहीं की कि वह मंदबुद्धि का है। यह जानने के बदले बच्चा वह कुछ सीखने में सफल नहीं हो पाता था जो दूसरे बच्चे कर पाते थे। वह माता पिता और शिक्षकों द्वारा डांटा और दंडित किया गया। उसके सहपाठियों ने उसका उपहास किया, मजाक बनाया। बच्चा बुरी तरह से घबराया हुआ था क्योंकि वह यह नहीं समझ पा रहा था कि उसने क्या गलती की है जिससे उसे इतना अधिक दंड दिया जा रहा है। उसके स्नेह, स्वीकृति और मान्यता की प्राथमिक आवश्यकताएँ पूरी नहीं हो पाई, इसलिए उसमें संवेगात्मक समस्याएँ और व्यवहारगत कठिनाइयाँ विकसित हुई। हम यह निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि समस्याएँ तब उठती हैं जब सात वर्ष से पूर्व की आयु में अर्थात आरंभिक आयु में मंद बुद्धि क्षमता वाला बच्चा नहीं पहचाना जाता। उसका शैक्षिक कार्यक्रम उसके शिक्षण की गति और बौद्धिक विकास के स्तर के अनुसार नहीं बनाया जाता। बौद्धिक विकास का सार उसकी शिक्षा के लिए लक्ष्य निर्धारित भी अवास्तविक होते हैं, जो उसके लिए असफलता तथा निराशा के कारण बनते हैं। बौद्धिक क्षमता के निदान के पश्चात भी जब माता पिता इस तथ्य को नहीं स्वीकारते हैं कि उनके बच्चे में मानसिक क्षमता निम्न है, वे अपना बहुत सा समय और पैसे डॉक्टर, जादू टोना, हकीमों आदि से बच्चे का इलाज कराने में लगा देते हैं। ऐसे घर की संवेगात्मक स्थिति बच्चे को और भी अधिक असुरक्षित महसूस कराती है। इसके अलावा बच्चे अपनी निम्न योग्यताओं को स्वीकार कर सामंजस्य नहीं कर पाता। कभी कभी मंदबुद्धि बच्चे के माता पिता अपराध भाव विकसित कर लेते हैं अथवा बच्चे को अधिक सुरक्षा देते हैं अथवा त्याग देते हैं अथवा बच्चे को असंगत रूप से संभालते हैं, जिससे कि उसे यह न पता लग सके कि उसे क्या अपेक्षा करनी चाहिए। यह व्यवहार भी बच्चे में असुरक्षा की भावना पैदा करती है। असुरक्षा शिक्षक न समझे शिक्षक न समझ में आने वाले व्यवहार और व्यंग्यात्मक और कठोर व्यवहार के कारण मंदबुद्धि बच्चे के लिए समस्याएँ उत्पन्न कर सकते हैं। मंदबुद्धि बच्चों में दूरदर्शिता की कमी होती है। इसका अर्थ यह है कि वे अपने कार्यों के परिणामों का मूल्यांकन नहीं कर पाते और दूसरे के द्वारा आसानी से प्रभावित हो जाते हैं तथा कठिनाइयों में पड़ जाते हैं। मंदबुद्धि वाले बच्चे सामान्यतः अपने माता पिता और शिक्षकों की प्रवृत्ति और सहपाठियों के व्यवहार से अपने आप को हीन महसूस करने लगते हैं। दूसरे बच्चों को यह समझाना चाहिए कि ये बच्चे किन कठिनाइयों का सामना कर रहे हैं। उन्हें यह शिक्षा देनी चाहिए कि वे इनका मजाक न बनाएं। ये निम्न मानसिक योग्यताओं वाले बच्चे अपने अंदर एक हीन भावना विकसित कर लेते हैं। यह उनकी सफलता के कारण आंशिक रूप से हो सकती है। यह आंशिक रूप से उनके माता पिता, शिक्षकों तथा अन्य द्वारा उनके काम और सफलता के प्रति निम्न विचार अभिव्यक्त करता है। बहुत सी ऐसी समस्याएँ हैं जिनका वर्णन यहाँ पे नहीं किया गया है, परंतु मंदबुद्धि वाले बच्चों को उनका सामना करना पड़ता है, जिन पर आप उनकी विशेषताएँ और उस परिवेश जिसमें उन्हें समायोजन करना पड़ता है को देखकर अनुमान लगाया जा सकता है।
अगला पॉइंट है बच्चों और उनके माता पिता के मार्ग निर्देशन में शिक्षकों की भूमिका। माता पिता के साथ मिलकर मंदबुद्धि वाले बच्चों को कम आयु में ही पहचानने की आवश्यकता होती है एक शिक्षक के रूप में। यदि वे बच्चे के व्यवहार और विकास निरीक्षण करते हैं और सामान्य बच्चों में विकास किस तरह होता है इसका उन्हें ज्ञान है, तब वे देरी से हुए विकास के स्तर को पहचान सकेंगे और इसका उन्हें ज्ञान है तब वह देरी से पहचानने के अलावा दूसरे बच्चों की तुलना में इनकी कैसी है और क्या करना चाहिए यह भी आसानी से समझ सकते हैं। मनोवैज्ञानिक से परामर्श भी ले सकते हैं। बहुत से विद्यालयों में शिक्षक संचयी अभिलेख रखते हैं। यदि शिक्षक के पास प्रत्येक बच्चे के संचयी अभिलेख को व्यवस्थित ढंग से पूरा करने का समय नहीं है, तब वह किसी बच्चे को अच्छी तरह से समझने के लिए उनके महत्वपूर्ण व्यवहार, घटना तथा तथ्य या बोली के प्रतिमान को लिखकर रख सकते हैं या सकती हैं। माता पिता से अकस्मात या जानबूझकर बच्चे के बारे में जानकारी लेकर शिक्षक बच्चे के बेहतर तौर पर जान सकता है। बच अगर माता पिता को अपने बच्चों के शिक्षक पर भरोसा है और उसके साथ अच्छे संबंध है तो अपने बच्चे की समस्या के बारे में अन्य व्यक्ति की अपेक्षा उस पर अधिक विश्वास करेंगे। बच्चे के बारे में जानकारी प्राप्त करने से शिक्षक का व्यवहार उसके प्रति अधिक सहानुभूतिपूर्ण और स्वीकारात्मक होगा। वह उसके साथ निरुत्साहित या व्यंग्यात्मक होने की अपेक्षा अधिक स्नेह का व्यवहार करेगा और शारीरिक दंड का भी प्रयोग नहीं करेगा। शिक्षक को स्वयं ही बच्चे को नहीं स्वीकारना है, बल्कि माता पिता को भी इस तथ्य को स्वीकारने में मदद करनी चाहिए कि बच्चे में बौद्धिक सीमाएँ हैं। यह बहुत आसान नहीं है। माता पिता बहुत अधिक और संवेगात्मक दृष्टि से दुखी होते हैं। वे अपने आप को मंदबुद्धि के लिए दोषी महसूस करते हैं। उनकी अपराध वृत्ति और असफलता का बोझ इन दोनों के कारण उन्हें इस तथ्य को ग्रहण करने में कठिनाई महसूस होती है। वे किसी ऐसे व्यक्ति की आवश्यकता महसूस करते हैं जो उनकी इस परेशानी को समझ सके और उन्हें और गुप्त रख सके। यदि शिक्षक उन्हें निश्चित रूप से यह समझा सके कि बच्चे क्या कर पाने में समर्थ हैं और ना कि वह क्या कर पाने में असमर्थ है, तो इससे मदद मिलेगी। बच्चे को अत्यंत सुरक्षा या बिल्कुल त्याग देने के विरुद्ध माता पिता को रोका जा सकेगा। माता पिता को ऐसे उपयोगी सुझाव पसंद आएँगे जिनसे वे बच्चों को प्रभावपूर्ण तौर से मदद कर सके, जिससे कि बच्चा व्यक्तिगत रूप से योग्य बने, सामाजिक तौर पर सक्षम तथा वे उसमें अच्छी आदतें विकसित कर सके और उन्हें उन सुझावों को ज़्यादातर अपना सके। सुझाव और भी ज़्यादा प्रभावशाली होंगे यदि माता पिता यह पाते हैं कि शिक्षक भी बच्चे के लिए विशेष प्रयत्न कर रहा है। कुछ मामलों में ऐसा पाया गया है कि मंदबुद्धि वाले बच्चे अपने अंदर बहुत ही गहरी संवेगात्मक समस्याओं को पैदा कर लेते हैं। ऐसा तब होता है जब माता पिता इस तथ्य को स्वीकार नहीं करते कि उनका बच्चा मंदबुद्धि है। वे इस बात पर दबाव डालते रहते हैं कि बच्चा अपनी योग्यता से अधिक प्राप्त करे और जब वह उनकी उम्मीदों पर पूरा नहीं उतरता तो उसे मार दिया जाता है दो चार झापड़। यद्यपि शिक्षक को कक्षा के अधिकांश कार्यक्रम तथाकथित औसत बच्चों की पढ़ाई के अनुसार रखने होंगे और उसे कुछ प्रावधान उन बच्चों के लिए रखने होंगे जो ऊपर के स्तर में है तथा जिनकी श्रेष्ठ बुद्धि है और कुछ निम्न के लिए जो मंद बुद्धि वाले बच्चे हैं। शिक्षक सर्वप्रथम कार्य उपयुक्त बच्चों के समूह को ध्यान में रखते हुए कार्य की योजना बनाना और लचीला रास्ता अपनाना होगा। अधिकतर प्रारंभिक कक्षाओं में यह संभव है कि एक शिक्षक लगभग सभी विषयों को पढ़ाने का दायित्व रखता है।
यह जानते हुए कि मंदबुद्धि वाले बच्चे कभी भी ऊँची शिक्षा नहीं प्राप्त कर सकते, शिक्षक को उनकी शिक्षा के उपयुक्त लक्ष्य बनाने चाहिए और कार्यकलाप तथा अनुभव की ऐसी योजना बनानी चाहिए जिससे बच्चे लक्ष्यों की प्राप्ति की ओर बढ़ सके। शिक्षक के कर्तव्यों का एक भाग यह भी है कि वह अलग प्रकार के कार्यकलाप और अनुभव प्रदान करके मंद गति से सीखने वाले बच्चों को सफलता का अनुभव कराए। इसलिए पाठ्यक्रम का एक महत्वपूर्ण हिस्सा संगीत, कला, हाथ का काम, खेलकूद, नाटक आदि होना चाहिए। यदि शिक्षक यह सफलता चाहता है कि बच्चे अपनी योग्यता अनुसार अधिकाधिक कार्य करें और देश के उपयोगी नागरिक और अच्छे योग्य व्यक्ति बने तो किसी भी बौद्धिक क्रियाकलाप के स्तर पर शिक्षकों को यह देखना होगा कि प्रारंभिक विद्यालयों में वे ऐसे बच्चे के माता पिता का पर्याय पर्याय बनकर उनके मित्र, परामर्शदाता और शिक्षक तीनों की जगह ले सके। अंत में हम देखेंगे सारांश। यदि आपने अब तक कुछ भी नहीं देखा तो डायरेक्ट सारांश देख सकते हैं। हमने यह मंदबुद्धि बच्चे शब्द उन बच्चों के लिए प्रयुक्त किया है जो सत्तर या पचहत्तर से लेकर पचासी या नब्बे तक के बुद्धि लब्धि सीमा में आते हैं। इसमें मंदबुद्धि या हल्के मंदबुद्धि वर्ग वाले बच्चे आते हैं। सरल शब्दों में हम मंदबुद्धि बच्चों को इस तरह परिभाषित कर सकते हैं कि वे बच्चे विशेषतः अपनी निम्न बौद्धिक क्षमता के कारण विद्यालय के कार्य में असफल रहते हैं। यद्यपि उनकी असफलता के कोई कई अन्य कारण भी हो सकते हैं। मंदबुद्धि वाले का मानसिक विकास सामान्यतः बच्चों के मानसिक विकास की तुलना में धीमा होता है, इसलिए वे सामान्य बच्चों की आयु में विद्यालय में शिक्षा पाने के लिए तैयार नहीं हो पाते। इसके अलावा वे वर्ष भर का कार्य वर्ष भर के समय में भी पूर्ण नहीं कर पाते, इसलिए औपचारिक कार्य को उनके अधिक समय तक करना होगा और उन्हें अपनी गति से आगे बढ़ने देना होगा। जैसे उनकी मानसिक योग्यता का विकास छोटी आयु में रुक जाता है, इसलिए उनमें से अधिकांश अमूर्त विवेक के स्तर तक नहीं पहुँच पाते। लेकिन केवल वे जो मापदंड के ऊपरी छोर पर हैं, जिनकी बुद्धि लब्धि लगभग अस्सी है, सामान्य अमूर्त विवेक तक पहुँच सकते हैं। फिर भी हमें याद रखना है कि मंदबुद्धि वाले बच्चे की योग्यताओं का विस्तृत परिसर होता है, इसलिए निर्देशों को इन बच्चों के लिए व्यक्ति प्रधान बनाने की आवश्यकता है। इन बच्चों के लिए शिक्षा को अर्थपूर्ण बनाने के लिए विशेष योजनाओं और सामग्रियों की आवश्यकता है। इन सामग्रियों को चुनते समय बच्चों की आयु, योग्यता और रुचि स्तर को ध्यान में रखने की आवश्यकता है। इन बच्चों को सिखाने के लिए उन्हें प्रेरित और उत्तेजित करना आवश्यक है। यह कार्य विभिन्न प्रकार की रुचिकर और उत्तेजित परिस्थितियों एवं अनुभवों द्वारा किया जा सकता है। मंद बुद्धि वाले बच्चे अल्प शिक्षा पाने, सामाजिक ढंग से योग्य बनने और भावी जीवन में अच्छे काम करने की आदतें और कौशल विकसित कर पाने में समर्थ होते हैं। सुस्त, हल्के मंद बुद्धि समूह के बच्चे सफलता के ऊँचे स्तर को पाने में असमर्थ होते हैं। यदि विद्यालय के कार्यक्रम को उनके अनुसार ढाला जा सके तो वे विद्यालय के कार्य से लाभान्वित हो सकते हैं। आंशिक मंदबुद्धि बच्चों के लिए विशेष विद्यालयों में विशेष शिक्षा की आवश्यकता होती है। मंदबुद्धि वाले बच्चों के साथ धीमी गति से सीखने वाले बच्चों की तरह व्यवहार किया जाए, उनकी आवश्यकता शैक्षिक योजना कर शैक्षिक योजना करके उन्हें छोटी आयु में पहचानना बहुत आवश्यक है, अन्यथा वे असफलताओं के कारण निराशा तथा दूसरी व्यवहारिक परेशानियाँ उत्पन्न स्वयं अपने आप कर लेंगे। ऐसे बच्चे जो निम्न मानसिक योग्यता दिखाते हैं उनकी पहचान करने में शिक्षा की महत्वपूर्ण भूमिका है और शिक्षा के भी।
इन बच्चों को वस्तुपरक और विषयपरक के आधार पर जांच एवं निदान के लिए परामर्शदाता या मनोवैज्ञानिक के पास दे भेजा जा सकता है। इस तरह की जांच इनके लिए उपयुक्त शैक्षिक कार्यक्रम बनाने में तथा शिक्षक एवं माता पिता के सहयोग से बच्चों को जीवन में संतोषजनक ढंग से व्यवस्थित होने में मदद करती है। आपको आज का यह प्रोग्राम कैसा लगा? थोड़ा सा लंबा हो गया ज़रूर, लेकिन ज़रूर बताइएगा कैसा लगा, क्योंकि यह जो यूनिट सेवन था वह पूरा समाप्त हो चुका है। I hope आपको अच्छा लगा होगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। इग्नू का यह C I G certificate in guidance program था, जो course code आपका एन ई एस एक सौ दो यूनिट सेवन आप देख रहे थे।